शेतान जीम, इसमाला रह्माल रहीम, सूरत मुमिन या सूरत अलगा, फिर हम कर रहे थे, निस्फ हो गया था, जुस 24 कर रहे हैं, इंशाल्ला, कंटिन्यू करते हैं, जुस 24, आया नमबर 41 से करते हैं, वया खव्मी माली अदौकम इला नजवती वनदौनी इला नार, आया नमबर 41 में, और ऐ मेरी खव्म मेरा क्या है, मैं तो तुम को नजात की तरफ बलाता हूँ, और तुम मुझे तुज़ख की तरफ बलाते हो, तुम मुझे उस तरफ बलाते हो के मैं अल्ला को ना मानू और उस चीज़ को उसका शरीक करूँ, जिसकी मेरे पास कोई दलील नहीं, मैं तुम को अल्ला की तरफ बलाता हूँ, जो बड़ा जबर्दस्त और बड़ा बक्षने वाला है, अल्ला की जो सिफ आई, वाना अदूकुम इला अजीज उल्गफार, ल्ल्ला बहुत जादा माफ करने वाला है, यखीनन बात है, तुम जिस चीज़ की तरफ मुझे बलाते हो, वो ना तो दुन्या में और ना ही आखिरत में पकारे जाने का लाइक है, और हम सब को अल्ला क की तरफ लोटना है, और हद से आगे जाने वाले सुब दोजखी है, अब 43 में जो भी हद से बढ़ रहे हैं, जो आईडल वर्शिप कर रहे हैं, चिर्प कर रहे हैं, तो जो बात मैं तुम से कहता हूं, उसको तुम जल्द याद करोगे, और मैं अपने मामले अल्ला के करता हूं, बिला शुबा अल्ला अपने बंदों को खुब देख रहा है, तो यहां पर मामले अल्ला के तरफ सुपूर्ट करते हैं, आफिर अल्ला ने मुसा को उनकी मुसी तद्बीरों से बचा लिया, और फिरोन वालों पर मेरा अज़ाब नाजिर रहा, मतलब जो भी हला जाकत वाले तद्बीरें थे, जो के नुकसान पहुचाना जा रहे थे, तो अल्ला सुपूर्ट अल्ला अल्ला बचा लिया, वो लोग सुबा और शाम आख पर पेश किया जाते हैं, और जिस रोज खियामत खायम होगी, तो हुकम होगा फिरोन वालों को सखत अज़ाब में दाखिल कर दो, आयत नमबर 46 में देखे, अनारू यो रादू अलैहा उदुवा और अशिया, उदुवा और अशिया मतलब सुबा शाम जो फिरोन, हामान और कारून ये पेश किया जाएंगे आग में, और उनके साथ वाले भी, कित्मी देखे, हुमिलियेटिंग पनिश्म है, अगर अगर खबर से भज गए, तो उसके बाद के मनाजिल आसान होगे, अगर वहाँ डिफिकल्टी, वहाँ मुश्किल होगी, तो फिर बहुत मुश्किल और बताते के बहुत ही फ्राइटनिंग, बहुत ही डरने वाला, और अल्ला हम सब को खबर किया, आज़ा करेंगे, तो चोटे लोग, बड़े लोगों से कहेंगे, हम तुम्हारी पैर भी करते हैं, और जब वह दोजख में जगड़ा करेंगे, तो चोटे लोग, बड़े लोगों से कहेंगे, हम तुम्हारी पैर भी करते हैं, और जब दोजख में जगड़ा करेंगे, तो तो क्या तुम हमारे अजाब का कुछ हिस्सा अजाब का कुछ हिस्सा दूर कर सकते हो बड़े लोग कहेंगे कि हम सब की सब ही दोजख में हैं अल्ला अपने बंदों में पैसला कर चुका है और जो लोग दोजख में होंगे वो दोजख के दरोगा से कहेंगे कि तुम अपने अब से दुआ कर दो कि एक रोस तो हम से अजा भलका कर दे अब 49 आयत में उन लोग एक दिन तो भी डे आफ चा रहें दोजग से लेकिन नहीं वो कहेंगे क्या तुम्हारे पास रसूल निशानिया लेकर नहीं आया था दोजग की कहेंगे क्यों नहीं परिष्टे कहेंगे तो फिर तुम ही दुआ करो और काफिरों की दुआ तो बिकार ही होगी अब काफिर जो है उनकी दुआ कुछ काम आने वाली नहीं है इस सूरत तो मुल्क में भी आता खालू अवलं तकू तातियकुम रसुलकुम बिलबयनत खालू बला खालू फदू मादू ओ बताते हैं हाँ तराने वाला तराने आया था लेकिन उसकी बात नहीं माले हम अपने रसूलों और मुमिनों की दुन्या की जिन्दगी में भी मदद करते हैं और उस रोज भी जब गवाही देने वाले खड़े होंगे यानी ख्यामत के दिन जिस रोज जालिमों को उनकी मौजरत खाई कोई फैदा ना देगी और उनके लिए लानत और बुरा घर होगा मतलब तर ताम दे रियलाइस कि हम जो भी करे गलत करे लेकिन वो चीज अब कामाने वाले नी है और हमने मुसा को हिदायत की किताब दी और बनी इसराइल को किताब का वारिज बनाया कि वो अकल वालों के लिए हिदायत और नसीहत है तो आप सबर करते रहे बिला शुबा अल्ला का वादा सच्चा है और अपने गुनाहों की माफी मांगे और सुबा वश्याम अपने परवर्दिगार की तारीफ के साथ तजबी करते रहे तो फिर तजबी का जिकराया 55 आयत में दिखे कि इन्ना वाद अल्लाही हख अल्ला का वादा सच्च है लेकिन उससे पहले हैं फजबी के सबर करो वस्तवी जबी का और अल्ला से माफी मांगो वस्तवी ही भी हम्जी रबी का वल अशी वल अपकार सुबा और शाम मौनिंग और इद्मी तो अगेन अगेन जिकर की बात होरी तो सबसे बहतरी जिकर क्या है तो हमारा जबान जिकर से तर होना चाहिए जो लोग अल्ला की आयतों में बगहर किसी दलील के जो उनके पास आई है जो जगड़ा करते हैं उनके दिलों में बड़ा तकब्र है तो आप अल्ला की पना मांगिए बेशक वो सुनने वाला खूब देखने वाला है अल्बता आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला आदमियों का पैदा करने से ज़्यादा बड़ा काम है लेकिन अक्सार लोग जानते नहीं देखिए अगर आप जमीन और आसमान को लेखिए और इन्सान को लेखिए इन्सान तो छोटा सा है इसंट इट तो अल्ला तेला के लिए ना ये मुश्किल है ना वो मुश्किल है लेकिन अगर लोग ऐसा समझ रहें तो ऐसी कोई बात नहीं अल्ला के लिए तो हर चीज़ आसान है और अंधा और आंग हवाला बराबर नहीं होते और वो लोग जो इमान लाए और अच्छे काम किया और बदकार बराबर नहीं होते तुम लोग बहुत कम समझ रखते हो वामा यस्तविल आमा वल्वसी वल्लजीन आमनु वामिलु स्वालिहाते वलालमुसियो वल्लमा तदजक्रून खियामत तो जरूर आएगी इसमें कोई शक नहीं लेकिन अकसर लोग यकीन नहीं रखते और तुम्हारे रब ने कहा है कि मुझ को पकारो मैं तुम्हारी दुआ कुबूल करूंगा जो लोग मेरी अबादत करने से तकबर करते हैं वो बहुत जल दोजख में जलील हो कार दाखिल होंगे मतलब बहुत ही हुमिलियेटिंग पनिश्मेंट उनको मिलेंगी आयत नमबर 60 में इननलजीन यस्तकबीरून अन अबादती से यद्खलून जहन्न दाखिरी मतलब बहुत ही रुस्वाकुन उनके लिए अजाब है रसूल आला सल्ला सलम करते है कि इनना दौा हुआल अबादत दौा क्या है अबादत है तो हम हमेशा दौा करना चाहिए प्राफिट सल्ले लिए ने फर्मान इंडीड फू ड़स नोट आस पर ला ल्ला से नहीं दौा मांगता तो ल्ला उनसे अंग्री हो जाते गुस्से में आ जाते अंतमूल फूकरा बहुताई तो खनी है हम सब वी नीड अल्ला सुगाण अल्लाatellा टैला 手त दौा करना चाहिए कि प्राफिट्स किस तरह दौा करे थे हम देखते हैं ना दुआस किस तरह थी इबराहिम अलिस्लाम, यूस्प अलिस्लाम, सुलिमान अलिस्लाम, जखरिया अलिस्लाम सब लोग डिफरेंट डिफरेंट दुआइज और कैसे रिक्वेस्ट कर रहे थे लास को में लगा पिर तुम कहां बटक रहे हो इसी तरह वो लोग भी भटक रहे थे जो अल्ला की आयत से इंकार करते हैं अल्ला ही है जिसमें जमीन को तुम्हारे लिए तेहृेने की जगा बनाई का लिए दी यही है एल्ला तुम्हारा रबस अल्ला बड़ी बरकत वाला है सारे जहानों का परवर्दिगा है वो ही जिन्दा है उसके सिवाए कोई माबूत नहीं तो उसके लिए इबादत को खालिस करके उसी को पुकारो सारी तारीफ अल्लाही की सजावार है सो तमाम जहान का पालने वाला वो है तुर्साफ तमाम तारीफ सिर्फ अल्ला के लिए अब यहां बार बार जब हम देखते हैं कि अल्लाही की तारीफ है हम दोसना बयान करना है और किस तरह अल्लाही बता रहें कि अल्लाप आल्ला ही है जो हर चीज़ का करने वाला है और सारी चीज़ें या बताई जारी के अल्हम्द लिल्ह रब आलमी सारी तारीफ अल्लाप आल्लाप के लिए आई नभी आप फर्मा दिये मुझे इस बात से मना कर दिया गया है कि मैं उनकी अबादत करूँ जिनको तुम अल्लाप के सिवाए पुकारते हो जबकि मेरे पास मेरे रब की तरफ से खुली दलीले आ चुकी है और मुझे को ये हुकम हुआ है कि परवर्दिगार आलम का ताबे फर्मान हूँ वही है जिसने तुमको मिट्टी से पैदा किया फिर नुद्फे से फिर लोथड़े से फिर तुमको बच्चा बना कर निकालता है फिर ताके तुम पहुँचो अपनी जवानी को फिर ताके तुम बूढे हो जाओ और कोई तुम मेंसे पहली फौत हो जाता है और ताके तुम मुखरर वक्त तक पहुच जाओ और ताके तुम समझो अब ये पूरा बैयालोजिकली जो हम देखते पूर्टीन यहां पहले ही अल्ला ताला यहां पर बता दी किस तरह एक ओरीजिन कैसा होता बच्चा कैसा स्पर्म ड्राप से लेके पूरा बच्चे का फॉर्मेशन कैसा होना चाहिए कि नुद्वा कैसा है फिर मुद्गा कैसा है सारी चीजें बताएगे और फिर बता रहें कि कोई बड़ी उमर को पहुंच जाते शुयूख और फिर कोई जल्दी मर जाते सुबका वक्त अलग अलग है फिर अजलम मुसमा ला अल्लाकुम ताकिलून हम सबका एक मुखरर वक्त है उससे पहले ना उसके बाद हम सबको अल्ला तरह के तरह वापस लोड़ के जाने का वो ही है जो जिलाता है और मारता है फिर वो जब चाहता है के कोई काम करे तो कह देता है के हो जाओ तो वो हो जाता है पैन्नमा यकूलू लहू कुन पयकूल क्या आपने नहीं देखा कि जो लोग अल्ला की आयतों में जगड़ा करते हैं वो कहां भटकते फिरते हैं जिन्हों ने इस कुरान को जुटलाया और उस चीज़ को जिसके साथ हमने अपने रसूलों को भेजा तो जल्द ही ये जान लेंगे जब उनकी गर्दोनों में तोख और जंजीरे पड़ी होंगी घसीटे जाएंगे आयत नमर 71 में देखे तोख होंगे और घसीटे जाएंगे शाकल सुन्गे उनके खौलते हुए पानी में फिर आग में ज्छोंके ज्छोंक दिये जाएंगे खौलते हुए पानी में आग में किस तरह इनका अजब होंगा डिफरेंट अजब इस मेंशन ओवर हीर फिर उन से कहा जाएगा वो कहां है जिनको तुम शरीक ठहराते थे अल्ला के सिवाए मुश्रिक लोग कहेंगे कि वो हम से गाइब होकर गुम हो गए हैं बलके हम तो पहली किसी चीज़ को पुकारते ही नहीं थे इस तरहा अल्ला काफिरों को गुम्रा कर देता है ये उसका बदला है कि तुम जमीन में नाहख खुश होते थे और इसकी सजा है कि तुम इतराते थे खुश होने में कोई वो नहीं है लेकिन इतराना बोस्टफुल होना ये मना क्या गया है तुम दोजखे दर्वाजों में दाखिल हो जाओ हमेशा यां रहोगे तो तकब्र करने वालों का वो बुरा ठीकाना है अब जो तकब्र करें उसका एंट विजल 76 आयत में बता रहें कि वो दोजख में रहेंगे तो आई नभी आप सबर करें वादा सच होगा फिर हम अगर उस अजाब का जरा सा हिस्सा आप को दिखा दें जिसका वादा हम आप से करते हैं ये आप की मदद ए हयात मुदद ए हयात पूरी कर दें तो उनको हमारी ही तरफ लोट कर आना है और हमने आप से पहले बहुत से रसूल भेजे हैं उन में चन्द के हालाद तो हमने आप से बयान कर दिया और चन्द के हालाद नहीं बयान किये और किसी रसूल को इक्तियार ना था कि वो अल्ला के हुकम के बगएर कोई निशानी लाए फिर जब अल्ला का हुकुम आया तो ठीक ठीक फैसला हो गया और उस वक्त बातिल वाले लुक्सान में पढ़ गए मतलब जो निशानिया आ गए फिर भी लोग इंकार करें अल्ला ही ने तुम्हारे लिए चार पाई पैदा की ताके उन में बाज़ों पर सिवारी करो और उन में से बास को खाओ अब ये चार पाई जो है आनिमल जो है जिस पर राइड भी करते या खाते भी तो ये अनाम की बात हुरी और तुम्हारे लिए उन में भी बहुत से पैदे हैं ताके तुम उन पर अपने मकसद तक पहुँच जाओ तुम्हारे दिलों में हैं और उन पर और कश्टियों पर तुम सवार होते हो और वो तुम को अपनी निशानिया दिखाते हैं तो तुम अल्ला के किन किन निशानियो का इंकार करोगे तो अल्ला तल्ला यहां अपने निशानियों का यखीन भी दिला रहे कि क्या क्या चीज़ों का तुम इंकार करेंगे क्या उन लोगों ने जमीन पर चल फिर कर नहीं देखा कि उन से पहले लोगों का क्या अंजाम हुआ वो उनसे ज्यादा थे और बड़े हुए थे हुवत और निशानियों में वो जो जमीन में छोड़ गए थे तो जो वो करते थे उनकी कुछ भी काम नाया मतलब स्ट्रॉंग थे उनकी जो पावर था ना हेल्थ वाइज या इवन उनके पास पैसा माल कुछ भी काम नाया तो जब उनके रसूल उनके पास खुली निशानिया लेकर आये तो वो अपनी इल्म पर बड़े नाजान हुए जो उनके पास था और जिस अजाब का वो मजाख उड़ाते थे वो उन पर आ पड़ा फिर जब उन्होंने हमारे अजाब देख लिया तो कहने लगे हम अल्ला पर इमान लाए जो अकेला है और जिस चीज़ को हमने अल्ला का शरीक बनाया था उसका मुनकिर हुए तो उनके इमान ने कुछ नफा ना दिया जब उन्होंने हमारे अजाब को देख लिया अल्ला की ये आदत है जो उसके बंदों में चली आती है और उस वक्त काफिर खसारे में पढ़ जाएंगे सुन्नत अल्लाह लदी खद खलत फी इबाद ही वा खसीरा हुना लिकल काफिरून तो काफिरून का ये एंड रिजल्ट है तो यहां पर सूरत एंड हो रही है से शुरू हूंगी बहुत सारे सूर्थे हामी और आगे जो सुरत ही ये हामी मस्च्टा ही जूस टुइनटीफोर में सूरत सारे हमने फिनिश कर चुके पर चुछाह, सुर्ट अल्गाफिर हमने फिनिश की है जो सुरत-ul-गाफिर, सुरत-ul-मुमिन भी कहते हैं अब ये सुरत-ul-हामी मस्ज़दा, सुरत-ुसिलत कहते हैं इसको पहले हम इसका थोड़ा सा डीटेल देखते हैं ये मक्की सुर्दा है और इसमें 54 आयते हैं और इसमें जो हमजा रजियालान हो इसलाम लाए और फिर उमर रज्याला नो और यही अर्ली स्टेजिस थे ना जो मक्का में थे वहां जब की बात है जो इसका सूरत का नाजिल होना है और इसमें जो बातें डिसकस होंगी डीटेनल में हम जाएंगे कुरान क्या है? एक नसीहत है और उस दिन का जो हलाकत है जो आखिरत में जो जज़कात ने देंगे और फिर क्रियेशन ओफ आर्थ, मौउंटेन, सी, स्काई सब के बारे में होंगा क्यों बनाया गया? और किस तरह आद और समूद हलाक होए? और डे अफ जज़्जमेंट में अपने कान, आँख और स्किन हमारे अगेंस गवाई देंगे और फिर अल्ला एक है और उस पे जम जाना है और एंजल्स क्या है? प्रोटेक्शन के लिए है सबसे अच्छी स्पीच क्या है? जो अल्ला के तरफ बुलाए और जो अच्छा अमल करेंगे वो अच्छा ही होगा और सुबसे बहतरी हैं कौन है? आएम अमस्लिम जो मुमिन है और फिर जो वही के जरीयर रसूल अल्ला सल्ला सलम पे उतारा गया कुरान और दूसरे प्रॉफिट्स पे भी डिफरेंट बुक्स उतारी गये थे खुरान क्या है? शिफा है और गाइडेंस है हीलिंग मतलब शिफा और ये इस सिमिलर टूप जैसा मुसा अलिए इसलाम को दिया गया था उस तरह और टेय ऑफ जज्जमिन में जो लोगे लोग शिर्क करते थे वो जब अपने शरीक को बलाएंगे वो गाइब हो जाएंगे ये खुरान अल्ला के तरफ से है और ये जो भी इंकार करने वो कम्प्लीटली वो खसारे में है उनका कोई भी फैदा होने वाला नहीं है तो वो खसारे में होगे तो सूर फुस्सिलत हम इंशालल थोड़ा सा ये भी ब्रीफ सम्मरी होगी हम पुरा डीटेल में नहीं जा रहें अगर आप डीटेल में सुनना चारें तो तालीम उल्कुरान के हैं क्लिपस अग ये योटीव पसम सब्ड़ा खुद बल्ही मन श्शेदान रर्जीम बिस्म ल्ल्ही रर्रह्मान रर्हीम सूरत फुस्सिलत हमीं तन्जील नर्रह्मान रर्हीम किताब फुस्सिलत आयातु पुरान अरीब अरबीया ल्कौम यालमून हमी मस्जदा हमी इस किताब का नाजिल करना रह्मान और रहीम की तरफ से अल्ह तल्ह के दो सिफ्ट आयां पर रह्मान भी है अल्ह तल्ह और रहीम भी है ये एक किताब है जिसकी आयतें खोल खोल कर बयान की गई है यानि खुरान अरबी जबान का है उन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं खुश्क रब्री देने वाली और डराने वाले तो अक्सर लोग ने एरास किया फिर वो सुनते ही नहीं और वो कहते हैं के हमारे दिल पर्दों में है इस बात से जिसकी तरफ आप हम को बुलाते हैं और हमारे कानों में गिरानी है और ह तुम्हारे दर्मियान एक पर्दा है आप अपने काम किया कीजिए हम अपने काम कर रहे हैं आयत नमर साइद में देखें कितना ज़्यादा तकब्र है मतलब हिदायत की बात वो सुनना ने जा रहे हैं और फा आमल इनना आमिलून तो इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है अल्ल मुझ पर वही नाजिल होती है कि तुम्हारे माबूत तो एक ही माबूत है तो तुम सीधी उसी के तरफ मतवचे रहो और उसी से बक्षिश चाहो और मुश्रीकों के लिए बड़ी खराबी है यहां फिर अल्ला का पेगाम पहुँचा जारा है कि अल्ला को एक मानो और शिर ला युटून अजगात बिला शुबा जो लोग इमान लाए और नेक अमल किये उनके लिए ना खतम होने वाला बदला है लहुम अजरुन गईरु ममनून पर हम देखते कि बार बार यहां पर बताया जारा कि शिर्क ना करो और आयद नमबर 9 में आप फरमा दीजिए तो यहां पर जो मकी सूरते हैं ना बहुत जादा शिर्क की तरदीद की जारी आप फरमा दीजिए क्या तुम उस जाथ से इंकार करते हो कि जिसने जमीन को दो दिन में पैदा किया और तुम उसके शरीक खेराते हो यही सारे जहान का परवर्दिकार है और उसी ने जमीन में उसके उपर पहार बनाया और उसमें बरकत रखी और उसमें उसकी गिजाएं मुखरर कर दी ये सब कुछ चार दिन में हुआ और तमाम सवाल करने वालों के लिए यक्सा तो लटला किस तरह सारी काइनात को बना दी विदिन सिक्स डेज फिर आसमान की तरफ मतवज्ज हुए और वो धुआ था तो उसने उस से और जमीन से फरमाया कि तुम दोनों आओ कहा खुशी से ये ना खुशी से उन्होंने कहा हम खुशी खुशी आते हैं फिर अल्ला ने उसके साथ आसमानों दो दिन में बना डाले और हर आसमान में अल्ला ने उसके मुनासिव हुकम भेजा और हम ने दुनिया के आसमान को सितारों से मुजयन किया मतलब decorate को बसुरत बनाया और उसको महफूज रखा है यह सब मुकरर करता अंदाजे से हैं मतलब एक prescribed time and span से जबरदस्ट खूब जानने वाला पिर अगर वो मू फिर लें तो आप फर्मा दें कि मैं तुमको ऐसा अजाब से डराता हूँ जो कौम आद कौम सब मूत को पेश आया था आया नमबर 13 में बताने के जिसे प्रीवियस नेशन के उपर अजाब आया था वैसे ही जब उनके पास हमारे रसूल उनके आगे और पीछे से आये कि अल्ला के सिवाए किसी की अजाबत ना करो उन्हों ने कहा अगर हमारा रब को रब को मनसूर होता तो पौ फरिष्टे उतार देता सो जो तुम लेकर आए हो हम उसको नहीं मानते अब इनकी एक ये थी कि नए अगर फरिष्टे उतारते तो हम ये बात मान लेते तो जो आद के लोग थे वो मुलक में नाहख तकब्र करने लगी और कहा हम से ज्यादा खुवत वाले कौन है क्या उन्होंने नहीं देखा ए अल्ला जिसने हम को पैदा किया वो उन से खुवत में बहुत ज्यादा है और हमारी आयतों का इंकार करते रहे तो हमने उन पर नहुसत के दिनों में जूर की हवा चलाई ताके उनको दुनिया की जिन्दगी में जिल्लत का अजब का मज़ा चके ने दिन और आखिरत का अजब को बहुत ही जलील करने वाला है और उनको कोई मदद नहीं लेगी अब आयत नमबर 16 में किस तरह अजब भेज़े वो बात बताई जारी और जो समूद थे तो उनको हमने रास्ता दिखा दिया मगर उन्होंने हिदायत के बदले में गुमराही को पसंद किया तो उनका सरापा जिल्लत के अजब ने पकड़ लिया उनके बद अमलियों की वज़े से उनके जो बद अमल थे ना उसके वज़े से अजब पकड़ लिया समूद को और हमने उनको बचा लिया जो इमान लाए और अल्ला से डरते रहें देखो की तिंग एकी है वनजईनल्लजीन आमनु वकानु यत्तखुन इमान के साथ तक्वा जरूरी है अल्ला का डर बहुत ज़्यादा जरूरी है हैग चीज़ के लिए और जिस रोज अल्ला के दुश्मन दोजख की तरफ जमा किये जाएंगे तो उनको रूका जाएगा यहां तक कि जब वो दोजख के पास पहुँच जाएंगे तो उनके कान आँख और चमड़ी उनके खिलाफ उनके अमल की शहादत देंगी आयत नमबर 20 में देखिए जो भी हम इस दुन्या में करने ना अगर गलत काम करने वो सारे यह विटनिस करने वाले है मू सील हो जाएंगा लेकि इन लोग शहादत देंगे इन लोग गवाई देंगे अपनी चमड़ी अपने खिलाफ जवाई गवाई देंगे क्योंके देखिए वो जो तुम करते थे कान आंग अपना सकिन सब चीज़ बोलने लगी और वो अपने चमड़ों से कहेंगे तुमने हमारे खिलाफ गवाई क्यों दी वो कहेंगे जिस अल्ला ने सब को बोलना सिखाया उसी ने हम को बोलना सिखा दिया और उसी ने तुमको पहली बार पैदा किया था और उसी की तरह वापस लोटना है देखिए जब अल्ला ताला मू से बात करना पॉसिबल है तो वाई नोट सकिन भी बात कर सकता और तुम इस बात से परदा नहीं कर सकते थे कि तुम्हारा कान तुम्हारी आँखें और तुम्हारे चम्रे सब तुम्हारे खिलाफ गवाई देंगे लेकिन तुम ये गुमान करते थे कि अल्ला तुम्हारा बहुत से आवालों को नहीं जानता अक्सर लोग यही समझते ना क्या आल्ला सुब चीज़े थोड़ी रखेंगे इस दुनिया में आल्ला प्राइवेसी में रखे छुपा के रखे लेकिन आल्ला से दुआ करिया और इस दुनिया में ही अपनी इसला कर लीजे ताके आखिरत में वो रुस्वा को नजाब से बच जाए और फिर यह आपकी अपनी बॉड़ी के स्किन से लेके आईस से लेके कान गवा दे रहे हैं तो आप सुचिए कितना हिमिलियेटिंग पनिश्मेंट है और तुम्हारी इस गुनानी जो तुम अपने रब के बारे में किया करते थी तुम को हलाक कर दिया तो तुम खसारी में पढ़ गए यह हलाक करने वाली बात है न तो यहां पर कौन है लूजर जो अल्ला की बात को ने समझ रहा तो अगर यह लोग सबर करेंगे तो उनका ठिकाना दोजख है और अगर तौबा करेंगे तो उनकी तौबा खुपल ना होगी अब टू लेट है आयत नमबर 24 में देखिए अब सबर भी करना काम नी आएंगा तौबा भी करना काम नी आएंगा क्योंकि उनका डिसाइड हो गया कि अब वो जहन्नम में रहेंगे और हमने उनके लिए कुछ साथ हैने वालों को मुकरर किया था तो उन्होंने उनके अगले और पिछले आमाल को अच्छा करके दिखा दिया था और उनके बारे में भी उन लोगों के साथ जो जिनों ने और इनसानों में से पहले जो गुज़रे हैं जिनों ने, जिन्नों में से और इनसानों में से गुज़र चुके हैं मतलब D Then Past अल्लण के ये खौल पूरा होकर रहा बेशक वो खसारे में रहे और उनकाफिरों ने कहा कि तुम इस कुरान को सुना ही ना करो और उसके पढ़ने के दोरान शोरोगुल मचा दिया करो शायद तुम ही गालिब रहो आयत नमबर 26 में देखिए ये चाहते थे जब कुरान पढ़ी जाती थी तो शोरोगुल इतना ज़्यादा नॉइस करते थे चाहे वो सिंगिंग हो या म्यूजिक हो जोर जोर से आवाजा निकालना ताके ये सुनना ने चाते थे जब ना कुरान के इवन आप फोन पे प्ले कर रहे हैं या टीवी पे तो उसकी रिस्पेक्ट रखी ऐसा ने कि वो प्ले हो रहा और आप अपना कुछ और भी बात कर रहें वो या तो फिर पॉस कर दीजे या स्टॉप कर दीजे दोनों चीज़ें एक साथ में हो सकते तो खुरान की इसा डिस्रिस्पेक्ट ने कर सकते और कुछ लोग कुरान की सामने बच्चे पढ़ रहे हैं का इंकार किया करते थे इससे पहले 27 और 28 में देखे 27 में क्या है सो हम भी काफिरों को सकत अजाब का मज़ा चका देंगे और उनको उनके बुरे आमलों की जो वो करते थे सजा देंगे यही अल्ला के दुश्मनों की सजा है यानि दोजख उनके लिए उसी में हमेशा का घर है यह उसकी सजा है कि हमारी आयतों का इंकार क्या करते थे आयत नमर 29 में और काफिर कहेंगे कि ऐ परवर्दिकार जिनों जिन और इंसानों ने जिन लोगों ने हमको गुमरा किया जिनों में से भी और इंसानों में से जो गुमरा किये थे उनको हमें दिखा दे हम उनको अपने पाओं से रौन डालना चाते वो खुब जिल्लत में हो अब यहां पर सुचरे के अच्छा जो हमको गुमरा करे न उनको हम अपने पाओं के नीचे रगड़ना चाते है क्या पैदा है? किसी की बात में आने की जरूरत क्या है? इसका मतलब हम अपनी नफस की पूजा कर रहे हैं हम अपनी नफस को फॉलो कर रहे हैं इननल्जीन वालू रब्बून अल्लाह सुम्मस्तखामू ततनजलू अलैहिम मलाइका बिला शुबा जिन लोगों ने ये कहा कि हमारे रब अल्लाह है फिर उन्हों ने उस पर इस तेखामत इख्यार की तो उन पर फरिष्टे उतरेंगे और कहेंगे ना तुम कोई खौफ करो और ना तुम गमनाक हो और वहिश्टों की खुश्खबरी हासिल करो जिसका वादा तुम से किया जाता है ये बहुत बड़ी चीस है लेकिन इनके लिए ना खौफ होंगा ना गम होंगा अल्ला तखाफो वला तहजनो खौफ भी ने होंगा गम भी ने होंगा हम तुम्हारी दुनिया की जिन्दगी में भी रफिख थे और आखिरत में भी तुम्हारी रफिख है और जिस चीज़ की तुम खाइश करोगे वो तुम को मिलेगी और जो ना मांगोगे वो भी तुम को मिलेगा पस खायश करो अल्ला ताला आपको देने वाला जो नहीं भी करेंगे अल्ला ताला फर्मा रहें कि वो भी मैं देने वाला हूँ आप देखें कितनी जादा बड़ी बात है कि जो खायश कर रहें एवन दो नहीं भी कर रहें अल्ला विल गिव यो ये बत्वरे महमान के गफूरु रहीम की तरफ से है आयत नमबर 32 नुजुलुम मिन गफूरु रहीम अल्ला की महमान दरी और उस से ज़्यादा किसी की बात अच्छी हो सकती है जो अल्ला की तरफ बुलाए और नेक अमल करे और कहे के मैं मुसल्मान हूं 33 आयत बहुत इंपॉर्टेंट है जो अल्ला के तरफ बुलाए वो बहुत नेक अमल करे फिर इननी मिनल मुसलिमी और प्राउडली करे मतलब खुशी से कहे कि हां मैं मुसल्मान हूं प्राफिट सल्ले ला ला लिसलम फर्माते ही जो इनसान नेकी के तरफ बुलाए अच्छी बात के लिए बुलाए तो उनका रिवार्ड क्या है जो बुलाए और जो करे दोनों को उतना बराबर मिलने वाला है तो हमेशा खैर खाहूं नेकी के तरफ बुलाने वाले हो और नेकी और बदी दोनों बराबर नहीं है आप अच्छे बरताओं से ताल दिया करें फिर यका यक आप में और जिस शक्स में दुश्मनी थी वो ऐसी हो जाएगी जैसे दिली दोस्ती होती है कभी क्या होता कि कोई इनसान बहुत जादा आपके मुखालफ़त करे या कुछ भी है फिर भी उनको लेट गो करे हो सकता कि वो आगे जाके आपके लिए दिली दोस्त बन जाया और आपको इसलाम में भी काम आए दिन में भी काम है बहुत लेट इंड़ाई और यह बात अन्ही लोगों को हासल होती है जो परदाष्ट करने वाले हैं जो बड़ा नसीब वाले है अगर परदाष्ट करने वाले के लिए बहुत बड़ाए وَمَا يُلَقَاهَا إِلَّا الَّذِينَ سَبَر بہت important وَمَا يُلَقَاهَا إِلَّا زُحَزٍ عَظِيم اور इसमे firm determination بھی بہت زیادہ ضروری ہے اور اگر آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پیدا ہو تو اللہ کی پنہا مانگا کریں بلا شبہ وہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے آیت نمبر 36 میں دیکھئے کہ شیطان جب وسوسے دالتا تو کیا پڑھنا چاہئے عَوْزُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ اِنَّهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِينَ اور اللہ تعالیٰ سننے والا ہے جاننے والا ہے تو پرافیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا تسبو شیطان تو کبھی بھی شیطان کو کرس مت کرو بدوہ مت دو وَتَعَوْزُ بِاللَّهِ مِن شَرْحِ تو اللہ سے پناہ مانگو شیطان مادود کے خلاف فَسْتَعِذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ تو کبھی بھی کچھ بھی عَوْزُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ پڑھو کیونکہ جب آپ شیطان کو کرس کرتے یا بدوہ دیتے شیطان ایراغنٹ ہوتا انہیں خوش ہو جاتا تو ہم اس کو خوش کرنا نہیں اور اسی کی نشانیوں میں سے رات اور دن سورج اور چاند ہے تم نہ تو سورج کو سجدہ کرو اور نہ چاند ہو بلکہ اس اللہ کو سجدہ کرو جس نے چیزوں کو پیدا کیا ہے اگر تم کو اس کی عبادت کرنا ہے 37 آیت میں کھلیرلی بتا رہے ہیں سورج جان کسی کی پوجانے کرنا ہے صرف اللہ کو ایک ماننا ہے اللہ تعالیٰ کریٹر یہ سب کرییشن ہے پھر اگر یہ تکبر کریں تو جو فرشتے آپ کے رب کے پاس ہے وہ رات دن اسی کی تذبیح کرتے رہتے ہیں اور کبھی تھکتے ہی نہیں پھر تذبیح کی بات آئی آیت نمبر 31 میں فانستقبر فاللزین اندہ ربکا یسبیحونا لہو باللیلی ونہاری وہم لا یس آمون یہاں پر سجدہ ہے تو کھلی ہم سجدہ کر کے آئیں گے واپس آپ جہاں پر بیٹھے وہیں تو سجدہ کر سکتے ہیں لیکن کچھ میرے سٹورنٹس ڈرائف کرتے ہوئے سنتے ہیں یا کام کرتے ہوئے تو آپ بعد میں اس کا کر سکتے ہیں کیونکہ ہم یہ تلاوت نہیں کر رہے ہیں صرف short تفسیر کر رہے ہیں اور period میں ہے یا آپ کو پڑھنا نہیں ہے تو بھی کوئی بات نہیں اس کے لیے وضعو کوئی شرط نہیں ہے آگے بڑھتے ہیں اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے کہ تُو زمین کو دیکھتا ہے کہ وہ دبی ہوئی یعنی خوشک ہے پھر جب ہم اس پر پانی پرساتے ہیں تو شاداب ہو جاتی ہے مطلب vegetation اوگ جاتا جو بھی ہے اور پھولنے لگتی ہے جب پانی آ گیا تو کس طرح زرقیز ہو جاتی تو جس نے زمین کو زندہ کیا وہی مردوں کو زندہ کرے گا بلا شبہ یہ ایک مثال دی جاری جیسا زمین ڈیڈ ہو گئی تھی بھی بارش ہوئی تو کیسا alive ہو گئی ویسا چیز پر قدرت رکھتا ہے بے شک جو لوگ ہماری آیتوں میں پجرجی کرتے ہیں مطلب کچھ نہ کچھ غلط نکالنا باتیں وہ وہ ہم سے پوشیدہ نہیں ہیں تو کیا جو شخص دوزک میں ڈالا جانے والا ہے وہ بہتر ہے یا جو خیامت کے دن آمن و آمن سے آئے گا تو کرو جو تم چاہو جو تم کرتے ہو وہ اسے دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ watch کر رہے ہیں تم جو بھی کر رہے ہیں اللہ is watching جن لوگوں نے اس قرآن کو نہ مانا جب وہ ان کے پاس آئے اور یہ بڑی زبردست کتاب ہے جس میں باطل نہ آگے کی طرف آ سکتا ہے اور نہ پیچھے کی طرف سے یہ حکیم ستودہ صفات کی طرف سے نازل کیا گیا ہے آپ کو وہی باتیں کہی جا رہی ہے جو آپ سے پہلے رسولوں کو کہی جاتی رہی تھی بلا شبہ آپ کا رب بڑا مبکشنے والا اور دردناک عذاب دینے والا 43 آیت میں بتا رہیں کہ جسا پریویس کتابیں تھیں یہ بھی ویسی کتاب ہیں اور اگر ہم اس قرآن کو عربی کے علاوہ کسی دوسری زبان میں اتار دے تو یہ کہتے کہ اس کی آیتیں ساف ساف کیوں نہیں ہیں یہ کیا وجہ ہے کہ کتاب تو غیر عربی ہے اور رسول عربی ہے آپ فرما دیجئے کہ یہ قرآن ایمان والوں کے لئے راستہ دکھانے والا اور شفا دینے والا ہے اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں گرانی ہیں ان کے حق میں یہ قرآن نہ بنائی ہے یہ لوگ بہت دور جگہ سے جاتے ہیں مطلب اب یہ گمراہی میں بہت دور نکل گئے تو جو قرآن عربی میں اتاری گئی تو جو انسان مطلب جو پروفٹ بھیجے وہ ہی لینگویج میں جو لوگ جو لینگویج بات کرتے وہ ہی لینگویج میں اللہ تعالیٰ کتابیں اتارے چاہے زبور ہو تورہ ہو یا قرآن اب قرآن عربی میں کیوں کیونکہ وہ سب عرب بات کرتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ کیا امی تھے وہ پڑے لکھے نہیں تھے اور عربی میں اتارے اور یہ قرآن کیا ہے ہدا ہدن اور وہ شفا ہے ہدایت بھی ہو شفا بھی لیکن لوگ نہیں سمجھیں جس کے کانوں میں گرانی ہے جس کے کانوں میں deafness ہے اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اس میں اختلاف کیا گیا اگر ایک بات نہ ہوتی جو آپ کے رب کی طرف سے پہلے تھی تو ہو چکی ہے تو ان کا فیصلہ کر دیا جاتا اور یہ لوگ اس کی طرف سے شک میں ہیں جس نے ان کو تردد میں ڈال رکھا ہے جو نیک عمل کرتے ہیں وہ اپنے ہی فیدے کے لئے اور جو برا عمل کرتے ہیں تو اس کا وبال اسی پر پڑے گا اور آپ کارہ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں یہاں پر جز انڈ ہو رہا جز 24 یہاں پر انڈ ہو رہا ہے اور پھر جز 25 میں ہم باقی کی صورت continue کریں گے جو نیک عمل کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لئے اور جو برا عمل کرتا ہے تو اس کا وبال اسی پر پڑے گا اور آپ کا رب بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں تو اللہ سبحان اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتے لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ صورت انڈ ہونے کے لئے بلکل کچھ آیتیں ہیں تو ہم یہ فنش کر لیتے ہیں یہ آیتیں قیامت کا علم کا مسئلہ اللہ ہی کے طرف لوٹا جاتا ہے اور نہیں نکالتا کوئی پھل اپنے خول سے اور نہ حمل رہتا ہے کسی عورت کو اور نہ وہ جانتی ہے بچے کو مگر یہ سب اسی کے علم میں ہوتا ہے ہر چیز اللہ کے علم میں ہے آیت نمبر 47 جز یہاں پر چینج ہو جارہا لیکن جو بات یہاں پر ہوری only one page left تو میں continue with this again اور جس دن وہ ان کو پکار یں کہ میرے شریک کہاں ہیں وہ کہیں گے ہم تجھ سے عرض کرتے ہیں کہ ہم میں سے کسی کو ان کے شرک کا دعویٰ نہیں اور جن کو پہلے پکار پکارا کرتے تھی وہ سب ان سے غائب ہو جائیں گے اور وہ یقین کر لیں گے مانگتا تو تھکتا نہیں اور اگر اس کو کوئی مسئیبت آ جائے تو یہ حراسن اور نا امید ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ سے جب دعائیں مانگتے آئیت نمبر 49 آپ انڈر لائن کے لئے دعائیں مانگتے مانگتے جب کوئی مسئیبت آ جاتی ایسے زیادہ پریشان ہو جاتے اور اتنا زیادہ مایوس ہو جاتے اور اگر اس کو تکلیف کی بعد ہم اپنی نعمت کا مزا چکا دیتے ہیں تو کہتا ہے کہ یہ میرے حق تھا اور میں نہیں سمجھ تک کہ خیامت خائم ہوگی اور اگر میں اپنے رب کی طرف لوٹایا جائے گا تو میرے لئے وہاں بھی خوشحالی ہے تو ہم ضرور کافروں کو ان کے سب عامال بتا دیں گے اور ان کا سخت عذاب کا مزا چکائیں گے اب دیکھیں یہاں پر آیت نمبر 50 میں جب اللہ تعالی رحمت کا مزا چکاتے تو وہ سمجھتا کہ یہ میرے وجہ سے ہے اور اس کو اتنی زیادہ غلط فہمی لیتی وہ سنجھتا کہ اچھا اس دنیا میں مجھے رحمت کا مزا مل رہا جو میں چاہر ہوں وہ مل رہا تو آخرت میں بھی یہ ملنے والا یہ زیادہ غلط فہمی رہتی اور جب ہم انسان پر کرم کرتے ہیں تو وہ مو پھیر لیتا ہے اور پھیلو بدل دیتا ہے اور جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو خوب لمبی چوڑی دعائیں مانگتا اب یہاں پر جب انسان کے اوپر رحم کرم کر رہے ہیں اللہ فیوز کر رہے ہیں تو مو مول لیتا اور پھر جب تکلیف آتی تو خوب لمبی لمبی دعائیں کرتا آپ صلی اللہ علیہ فرما دیجئے کہ تم بدل تو اگر یہ خران اللہ کی طرف سے ہو پھر تم اس سے انکار کرتے تو اس سے زیادہ کون گمراہ ہوگا جو دور دراز کی مخالفت میں پڑ جائے گا ہم ان کو تمام دنیا میں اور خود ان کی ذات میں اپنی نشانیا دکھائیں گے یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ قرآن حق ہے کیا آپ کے رب کا یہ کہنا کافی نہیں کہ وہ ہر چیز پر شاہد ہے مطلب گوائی ہے خبردار یہ اپنے رب کے سامنے حاضر ہونے میں شک کرتے ہیں خبردار کہ وہ ہر چیز پر احاطہ کیا ہوا ہے یہاں پر سورت end ہو رہی ہے تو سورت السجدہ اور حامیم سجدہ ہم جو یہاں پر فنش کر رہے ہیں سورت الفسیلت بھی کہتے ہیں اس کو اور پھر ہم نیا جو شروع کریں گے اور پھر ہم یہ تھوڑی سی آیتیں اس میں پھر سے ریپیٹ کریں گے انشاء اللہ سبحان اللہ بہمد ونشد لا إلہ إلا أنت نستغفر نتوب لیک السلام ورحمة اللہ